सो हेलो गाइस, मेरा नाम है सैम और इस वीडियो में हम Soul Land सीरीज के एपिसोड दो सौ सोलह को डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। पिछली वीडियो में Tang san ने बोरोडेमन स्पाइडर किंग के सोल रिंग को एब्जॉर्ब कर लिया था और फिर मार्शल सोल एम्पायर के इलाइट सोल मास्टर्स को मार डाला था। अब इस वीडियो में हम एपिसोड दो सौ सोलह के सीन को जानेंगे, पर अगर आपने इससे पहले के एपिसोड्स को नहीं देखा है तो इस वीडियो के कंप्लीट होने के बाद आप उन वीडियोस को भी ज़रूर चेक कर ले। अब जैसे ही एपिसोड दो सौ सोलह शुरू होता है तो हमें सनसेट फॉरेस्ट का एक वीराना लोकेशन दिखाया जाता है, जहां पर Tang san अपने फर्स्ट सोल रिंग के लिए एक पचास हज़ार साल से ज़्यादा के धतूरा स्नेक की सोल रिंग को एब्जॉर्ब कर रहा था और Xiao wu उस पर निगरानी रख रही थी। पर तभी एक चिंगारी अपना रंग बदल लेती है और फिर बिजली की तेज़ी से Xiao wu के पास से गुजर जाती है। ये देखते ही Xiao wu को खतरे का एहसास होता है और फिर तुरंत ही हमें Xiao wu के पीछे सात पूंछों वाला एक डेविल फॉक्स दिखाया जाता है। इस डेविल फॉक्स की कल्टीवेशन लगभग सत्तर हज़ार साल से ज़्यादा की थी। अब जैसे ही वो डेविल फॉक्स Xiao wu पर अटैक करता है तो Xiao wu जल्दी से उसे डॉज कर लेती है। अपने शिकार को इस तरह मिस होता देखकर वो डेविल फॉक्स अब सोल रिंग ऑब्जर्व कर रहे Tang san पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। ये देखते ही Xiao wu जल्दी से टेलीपोर्ट होकर Tang san के पास पहुंच जाती है और फिर उस डेविल फॉक्स को लात मारकर दूर फेंक देती है। Xiao wu से पिटने के बाद वो डेविल फॉक्स समझ जाती है कि उसका शिकार बहुत ही पावरफुल है, इसलिए अब वो अपने छह हमशक्ल को बुला लेती है और फिर Xiao wu और Tang san को घेरने लगती है। ये देखकर Xiao wu सोचने लगती है, ओ तेरी, ये क्या हो गया? डिकेड मिलेनियम डेविल फॉक्स, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये जगह डेविल फॉक्स का ही अड्डा हो। इसके बाद Xiao wu soul ring absorb कर रहे Tang san की ओर देखते हुए कहती है, का तुम शांत मन से सोल रिंग को एब्जॉर्ब करो, मैं खुद को अच्छे से बचा सकती हूँ और इसके साथ साथ मैं तुम्हारी रक्षा भी कर सकती हूँ। ये सोचकर अब Xiao wu उन सातों डेविल फॉक्स से लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। अब Xiao wu के ऊपर तीन डेविल फॉक्स एक साथ हमला कर देते हैं, जिन्हें Xiao wu जल्दी से पीट कर साइड कर देती है। तभी Xiao wu को अजीब सा महसूस होता है कि वे डेविल फॉक्स उसके हमला करने के तरीके को जानने की कोशिश कर रहे हैं और बड़ी चतुराई से Xiao wu पर अटैक करके उसे डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। इसके बाद एक दूसरा डेविल फॉक्स चुपचाप मौका पाकर Tang san पर अटैक करने के लिए कूद पड़ता है, पर Xiao wu अब उनकी चाल को समझ चुकी थी, इसलिए वो जल्दी से टेलीपोर्ट होकर फिर से Tang san के पास पहुंच जाती है और उस डेविल फॉक्स को एक पावरफुल किक मारकर दूर फेंक देती है।
अब Xiao wu उस डेविल फॉक्स की ओर देखते हुए कहती है, क्या तुम हमारा पीछा कर रही थी? इसके बाद वो डेविल फॉक्स अपने एमेथिस्ट स्टोन पर फोकस करती है, जिससे बाकी डेविल फॉक्स फिर से उन दोनों को घेरने लगते हैं। ये देखकर Xiao wu समझ जाती है कि ये डेविल फॉक्स उन दोनों पर शुरू से ही घात लगाकर बैठी थी और उसने अपने एमेथिस्ट स्टोन का उपयोग करके हमें अपने अड्डे तक ले आई और तब तक इंतजार किया जब तक कि Tang san ने अपनी नई सोल रिंग को एब्जॉर्ब करना शुरू नहीं किया। उसके बाद उसने मौका मिलते ही हम दोनों पर अटैक किया। सच में ये डेविल फॉक्स बहुत ही ज़्यादा चालाक है। अब Xiao wu और Tang san को वे सातों डेविल फॉक्स चारों ओर से घेर लेते हैं और जब Xiao wu उन सभी पर नज़र बनाए रखती है तभी मेन डेविल फॉक्स पीछे से चुपचाप Tang san पर अटैक करने के लिए कूद पड़ती है, लेकिन इस बार Xiao wu फिर से Tang san को बचा लेती है। इसके बाद मेन डेविल फॉक्स जल्दी से भागकर अपने मिरर में घुस जाती है और फिर बाकी डेविल फॉक्स के साथ इकट्ठा हो जाती है। ये देखकर Xiao wu फाइट करते हुए सोचने लगती है कि आमतौर पर डेविल फॉक्स झुंड में नहीं रहती है और अकेला घूमना पसंद करती है, लेकिन इन डेविल फॉक्स को देखकर मुझे अजीब लग रहा है क्योंकि इन डेविल फॉक्स का समूह हम पर एक लाइन से अटैक कर रहा है। ये वास्तव में क्या है? ये सोचकर अब Xiao wu उस डेविल फॉक्स के साथ पूंछ पर गौर करती है और फिर सोचती है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये तीन आंखों वाला डेविल फॉक्स है जो कि अपने शरीर को सात क्लोन्स यानी कि हमशक्ल के रूप में विभाजित कर सकता है। ऐसा सोचकर Xiao wu उसके अटैक को याद करने लगती है और उस मेन डेविल फॉक्स को देखकर समझ जाती है कि उसे अब क्या करना है। इसके बाद जैसे ही वे छह क्लोन्स Xiao wu पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं तो Xiao wu जल्दी से टेलीपोर्ट होकर उस मेन डेविल फॉक्स के पास पहुंच जाती है। ये देखकर अब मेन डेविल फॉक्स अपनी क्लोन्स को काउंटर अटैक करने का इशारा करती है, पर तब तक Xiao wu अपने सेकंड सॉल स्किल चार्म का इस्तेमाल करके उस मेन डेविल फॉक्स को सम्मोहित कर लेती है, जिस वजह से बाकी क्लोन्स भी Xiao wu के चार्म अटैक से सम्मोहित हो जाते हैं। इसके बाद Xiao wu जल्दी से अपने सिक्स सॉल रिंग के second soul skill eight stage drop attack का यूज करती है और उन सभी डेविल फॉक्स को पीट पीट कर मार डालती है। अब यहाँ पे सीन चेंज होता है और हमें fire and ice spring lake दिखाया जाता है, जहाँ पर टैंग हाओ आयन के करीब बैठकर कल्टीवेशन कर रहे होते हैं और टैंग हाओ के ऊपर दो गिलहरियाँ खेल रही होती हैं। खेलते खेलते एक गिलहरी स्लिप होकर गिरने लगती है, तभी आयन उस गिलहरी को गिरने से बचा लेती है और फिर उस गिलहरी को दुलार करते हुए उसके साथी के पास छोड़ देती है। तभी Tang san और Xiao wu भी मॉम डैड की आवाज़ लगाते हुए उनके पास पहुंच जाते हैं। अब उनकी आवाज़ सुनकर टैंग हाओ भी अपनी आंखें खोल लेते हैं। इसके बाद टैंग हाओ Tang san और Xiao wu की ओर बढ़ते हुए कहते हैं, बहुत बढ़िया, तुम दोनों सही सलामत वापस आ गए।
ऐसा लगता है कि तुम दोनों की सोल पावर में काफ़ी सुधार हुआ है। ये सुनते ही Tang san और Xiao wu एक दूसरे को देखने लगते हैं और फिर Tang san तैंग हाओ को बताता है कि आपने सही कहा, हालांकि ये तीन दिन अधिक थकान भरा था, लेकिन मैंने ब्लू सिल्वर एम्परर के नौ सोल रिंग्स को फुलफिल कर लिया है और मेरे हाओतियान हैमर में अब तीन सोल रिंग्स हो चुके हैं। Xiao wu ने भी तीन आंखों वाले डेविल फॉक्स के सोल रिंग को एब्जॉर्ब किया है और उस डेविल फॉक्स के spiritual cohesion charming skull bone को एब्जॉर्ब करने के बाद Xiao wu की सोल पावर छिहत्तर लेवल पे पहुंच गई है। लेकिन डैड, कुछ दिन पहले जंगल में हमारी भिड़ंत मार्शल सोल एम्पायर के इलाइट सोल मास्टर से हुई थी, जो कि शायद फायर एंड आइस स्प्रिंग को जब्त करने के मकसद से आए थे। भले ही हमने उन सभी सोल मास्टर्स को मार डाला, पर मुझे डर है कि मार्शल सोल एम्पायर वाले और भी लोगों को फिर से यहाँ भेजेंगे, इसलिए मैं जल्द से जल्द एक और काम पूरा करना चाहता हूँ। ये सुनकर तैंग हाओ Tang san से पूछते हैं कि वो आखिर क्या करना चाहता है। इसके बाद Tang san आयन की तरफ देखते हुए कहता है, मैं मॉम को भी पुनर्जीवित करना चाहता हूँ। अब ये सुनते ही तैंग हाओ शॉक हो जाते हैं और फिर एक्साइटेड होकर Tang san से कहते हैं, Tang san, क्या तुम्हें पूरा विश्वास है कि तुम अपनी मॉम को मानव रूप में वापस ला सकते हो? इसके बाद Tang san तैंग हाओ की उत्सुकता को शांत कराते हुए कहता है, डैड, Xiao wu को पुनर्जीवित करने के दौरान मार्शल सोल फॉर्म के ऊपर मेरी समझ और भी गहरी हो गई है। हालांकि मेरे तरीके से इसका परिणाम तुरंत देखने को नहीं मिलेगा, पर इससे मॉम को जल्दी ठीक होने में मदद मिल सकती है। आइए इसे शुरू करते हैं। इस मामले में अब और देरी नहीं होनी चाहिए। ये सुनते ही अब आयन कहती है, Tang san रुको, अगर तुम्हारे इस प्रोसेस से तुम्हें चोट लगती है तो मेरे लिए बेहतर यही होगा कि मैं अपनी कल्टीवेशन को ऐसे ही जारी रखने दूं। इन बीते सालों में तुम्हारे पापा ने मुझे तुम्हारे बचपन से जुड़ी सारी बातें बताई हैं। हम तुम्हारे लिए खुद को दोषी महसूस करते हैं। हमने तुम्हें इस दुनिया में जन्म दिया, लेकिन माता पिता होने की जिम्मेदारियां नहीं निभा सके, जिसकी वजह से तुम्हें बचपन का सुख भी नहीं मिला। इसलिए अगर तुम मेरी वजह से फिर से आहत हुए तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगी। अब अपनी मॉम को दुखी होता देखकर Tang san उनसे कहता है कि नहीं मॉम, हालांकि एक बच्चे के रूप में मैं किसी दूसरे बच्चे की तरह नहीं हूँ जिसे माँ का प्यार मिला हो, लेकिन मुझे ऐसा कभी नहीं लगा कि मैं इससे पीड़ित हूँ। आपने मुझे जन्म दिया और इस दुनिया में लाए, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, इसलिए आपको गिल्टी महसूस करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा कहकर Tang san अपने मॉम डैड को गले लगा लेता है। इसके बाद Xiao wu उनसे कहती है कि डैड, मॉम, Tang san बिल्कुल सही कह रहा है।
आप लोग आराम से रहिए, का खुद को चोट नहीं पहुंचाएगा। भविष्य में हम आप दोनों को बहू बेटे का सुख देंगे। Xiao wu की ये बात सुनकर आयन के जीने का अरमान जाग जाते हैं और वो इसके लिए तैयार हो जाती है। अब Tang san आयन से कहता है कि मॉम, वास्तव में यह प्रोसेस बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप मेरी पावर से भली भांति परिचित है। आपको बस अपने एनर्जी चैनल्स को खोलकर इन पावर्स को खुद में भरने की ज़रूरत है जो मैं अब प्रसारित करने वाला हूँ। ऐसा कहकर अब Tang San fire and ice spring lake के पानी को एनर्जी फॉर्म में बदलकर आयन के बॉडी के ऊपर ट्रांसफर करने लगता है। इसके बाद वो आयन से कहता है, मॉम, आपको इन फ्लोट हो रही पावर्स को अपनी बॉडी में एकजुट करना है। ऐसा कहने के बाद Tang san अपने Sea god ट्राइडेंट के second sub skill millennial space को एक्टिवेट करता है, जिसकी मदद से वो समुद्र के ऊपर चार स्पेस एनर्जी पोर्टल खोल देता है और समुद्र की असीम ऊर्जा को खींचकर आयन को ट्रांसफर करने लगता है। इसके बाद जब वो एनर्जी सोर्स पूरी तरह से कंप्लीट हो जाती है तो एक हाई एनर्जी पार्टिकल के रूप में आयन के अंदर समा जाती है, जिससे आयन की कल्टीवेशन बड़े ही भयानक तरीके से बढ़ने लगती है। इसके बाद अपनी वाइफ को ठीक होता देखकर टैंग हाओ उसकी सभी पिछली मेमोरीज को याद करने लगता है। अब इतनी सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के बाद आयन एक जगमगाते बीज में बदल जाती है, जिसे Tang san वहीं ज़मीन पर बो देता है। और फिर यहीं पे एपिसोड दो सौ सोलह का आधा भाग खत्म होता है। इसके आगे के पार्ट का एक्सप्लेनेशन मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा। सो गाइस, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक करना तो बनता है। और अगर आप एक नए एनाम लवर हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस लाता रहता हूं। तो अब मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good day.